हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. तो हमने kgf के अंदर एक गाना सुना था कि अपना कद बढ़ाओ और पूरी दुनिया जीत लाओ, kgf के अंदर बोला था। वो मेरे ख्याल से जितना रॉकी भैया ने सुना उससे ज़्यादा Prashant Neel ने सुन लिया है, क्योंकि Prashant Neel जो इसके डायरेक्टर है वो बोल रहे हैं कि जी मेरा तो पेट ही नहीं भर रहा, मैंने kgf बनाई, फिर मैंने kgf 2 बनाई, मुझे और ताबड़तोड़ बड़ा काम करना है तो मैं Salaar बनाऊंगा। और Salaar के साथ तो वो एक्सपेरिमेंट करते करते और प्रोड्यूसर्स का इतना कॉन्फिडेंस आ गया है ये रिजल्ट्स देख के कि Prashant Neel के अंदर कितना टैलेंट है। वो कह रहे हैं कि भैया अब हमारा जो कद होने वाला है वो सुपर डुपर इंटरनेशनल स्टाइल को होने वाला है Salaar के साथ। तो काफ़ी सारे अपडेट्स निकल के आ रही हैं कि Salaar का कद एक्चुअली में कितना ओपन वो बड़ा होने वाला है, क्या रॉकी भैया का कद उसके नीचे छोटा रह जाएगा। और एक और साथ में ट्विस्ट आ रहा है कि इसकी release date जो है वो लगभग लगभग फाइनल कर दी गई है, एटलीस्ट एक इंटेंडेड डेट तो निकल के आ गई है। तो Prashant Neel का मानना ये है कि जी मैं तो Salaar को अब नेक्स्ट लेवल पे लेके जाने वाला हूँ, इसको Salaar the saga बोला जाएगा। यहाँ पर जो भी मैं आगे मूवीज़ लिखूंगा वो kgf से कहीं ना कहीं उसका इंटरप्ले होगा, यानी kgf के कुछ कैरेक्टर्स इंटरप्ले करेंगे दूसरी मूवीज़ में और दूसरी मूवीज़ के जो कैरेक्टर्स हैं इस तरीके की मूवीज़ जो कि इसका यूनिवर्स बन जाएगा जैसे कि Salaar, उसमें आपको दिखा करेंगे। और इस बात की जो पुष्टि है वो एक सिनेमाटोग्राफर हैं, अ, भुवन गौड़ा, उन्होंने भी कर दी है कि जी हाँ Prashant Neel एकदम सही बोल रहे हैं और वो बहुत ही ग्राइंडर तरीके से काम में लग गए हैं। और अगर आपको इसकी पुष्टि चाहिए तो होमबेल के एक जो नया हैंडल अब आ गया है, अ, Salaar the saga, अगर आपने अभी तक उसको सब्सक्राइब नहीं करा तो आप कर लो, उसको फॉलो कर लो। उसमें उन्होंने बहुत ताबड़तोड़ काम करते हुए, अ, Prashant Neel की आज एक, अ, पोस्ट डाली है जिसके अंदर वो ऑलरेडी शूट के ऊपर हैं और ताबड़तोड़ तरीके से Salaar के एक्शन सीक्वेंसेस शूट हो रहे हैं। अब इंटेंट ये है कि Salaar को फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल 2023 में आपके पास लेके आ जाए, अ, थिएटर्स के अंदर बहुत बड़े तरीके से। उस दिन वाल्मीकि जयंती भी है, शुभ दिन है, तो उस टाइम के आसपास आए। और मुद्दा ये है कि इस, ये डेट इसलिए भी इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि Tiger 3 एक हफ्ते के बाद आ रही है जो कि 21 अप्रैल को आएगी और सलमान खान है 21 अप्रैल 2023 को जब ये आएगी तो एक वीक बहुत अच्छा मिलने वाला है Salaar को टू प्रूव इट्स वर्थ कि जिस तरीके का समा बांधने का प्रॉमिस किया है, अ, Prashant Neel ने, अगर वैसा बन गया तो काफ़ी ताबड़तोड़ तरीके से फिर से कमाइयाँ होनी शुरू हो जाएंगी। क्योंकि उसके बाद जब, अ, टाइगर भैया आएंगे तो उसमें भी काफ़ी ज़्यादा आपको नई चीज़ें देखने को मिलने वाली है। एक तो टाइगर खुद में ही अपनी अच्छी फ्रेंचाइजी है, ओरिजिनल कंटेंट है, सलमान खान है, अनपैरेलल स्वैग हिंदी सिनेमा में। सेकेंडली उसके अंदर जो आपको spy thriller for the first time witness होने वाला है वो अपने आप में बहुत बड़ी बात है। तो दोनों का जो क्लैश है उसको अवॉइड करने के लिए फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल और twenty first of April Tiger three की डेट रखी गई है। बट एक बात और नोटिसेबल है कि अगर Salaar को बहुत ताबड़तोड़ ओपनिंग मिल जाती है और उतना ही हमें, हम इसको पसंद करते हैं जितना हमने के जी एफ वन और टू को किया, टू को स्पेसिफिकली, तो थोड़ी सी फाइट हो जाएगी टाइगर के लिए, क्योंकि वो एक हफ्ते के बाद रिलीज़ हो रही है और Salaar सारी लैंग्वेजेस में रिलीज़ हो रही है, तो हिंदी बेल्ट के अंदर भी अच्छे खासे स्क्रीन्स उसके पास होंगे और नेक्स्ट हफ्ते में स्क्रीन्स कॉम्प्रोमाइज़ हो सकते हैं टाइगर के लिए अगर Salaar वो निकली जैसा हमें अभी तक मार्केट करते हुए दिखाया गया है। तो मैं तो ये चाहूँगा कि दोनों मूवीज़ अपने अपने सेगमेंट में चलें, क्योंकि स्पाई यूनिवर्स अपने आप में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और kgf यूनिवर्स तो वैसे ही इंटरेस्टिंग हो चुका है, तो दोनों चलें, फर्स्ट क्लास ताबड़तोड़ बिजनेस करें। और एक ये हफ्ते, एक हफ्ते का जो गैप है इसकी प्लानिंग भी मुझे ठीक लगी। तो आपको क्या लगता है ये प्लानिंग अच्छी हुई? अ, क्योंकि बिजनेस लॉस किसी का भी नहीं होना चाहिए। जो एग्जिबिटर्स हैं अगर दोनों मूवी को स्पेस आउट करते हैं तो दोनों मूवीज़ को ऑडियंस का प्यार मिल पाएगा, टिकट ले पाएंगे और ज़्यादा बिजनेस फैलेगा, तो मतलब और अच्छी फिल्में बन पाएंगी। अपने कमेंट्स करके ज़रूर बताना। Bye bye.